उदाहरण सात, यदि x बराबर तीन बटा दो की घात दो गुणित दो बटा तीन की घात ऋण चार तो x की घात ऋण दो का मान ज्ञात कीजिए। हमें x बराबर तीन बटा दो का घात दो गुणित दो बटा तीन का घात ऋण चार है तो x का घात ऋण दो का मान ज्ञात करना है। यहाँ सबसे पहले हम x बराबर तीन बटा दो का घात दो को हम तीन का घात दो बटा दो का घात दो लिखेंगे। गुणित दो बटा तीन का घात ऋण चार को हम अंश और हर में बांटेंगे तो ये होगा दो का घात ऋण चार बटा तीन का घात ऋण चार। हमने यहाँ घातांक का नियम लगाया है, चूंकि a बटा b का घात m बराबर a का घात m बटा b का घात m होता है। अब x बराबर तीन का घात दो बटा दो का घात दो गुणित ऋणात्मक घा घात को धनात्मक में बदलने के लिए सबसे पहले तीन का घात ऋण चार को हम अंश में ले जाएंगे तो ये बनेगा तीन का घात चार बटा अंश की संख्या दो का घात ऋण चार को जब हम हर में ले जाएंगे तो घात ऋणात्मक जो है धनात्मक में बदल जाएगा, तो ये दो का घात हो जाएगा चार। यहाँ पे हमने घातांक का सूत्र लगाया है, ए का घात ऋण m बराबर एक बटा ए का घात m और एक बटा ए का घात ऋण m बराबर ए का घात m होता है। X बराबर यहाँ अंश में तीन का घात दो गुणित तीन का घात चार में आधार एक है तो घात जो है हमारे जुड़ जाएंगे, तो हम तीन को एक बार लिखेंगे और घात को का योग करेंगे दो धन चार। उसी प्रकार से हर में दो का घात दो गुणित दो का घात चार को हम लिख सकते हैं दो का घात दो धन चार। हमने यहाँ पे घातांक में गुणा का नियम लगाया है। ए का घात m गुणित ए का घात n बराबर ए का घात m धन n होता है। अब x बराबर तीन का घात दो धन चार बराबर छः, तो ये हुआ तीन का घात छः बटा दो का घात दो धन चार बराबर छः। यहाँ पे हमने x का मान निकाला तीन का घात छः बटा दो का घात छः। इसे हम ऐसा लिख सकते हैं तीन बटा दो, क्योंकि यहाँ अंश और हर दोनों की घात छः है तो हम इसको कोष्टक में लिख के छः लिखेंगे। यहाँ पे हमने घातांक का नियम ए का घात m बटा बी का घात m बराबर ए बटा बी का घात m का प्रयोग किया है। आगे हम इसे अगले पृष्ठ में देखते हैं। आगे देखते हैं, हमने x का मान निकाला था तीन बटा दो का घात छः। अब अब हमें x का घात ऋण दो ज्ञात करना है, तो हम सबसे पहले x का मान लिखेंगे तीन बटा दो का घात छः। अब x का घात ऋण दो है हमारे पास और हमने x का मान लिख लिया है, तो हम बड़े कोष्टक के बाहर में ऋण दो लिखेंगे। अब <clears throat> जब हम कोष्टक को, बड़े कोष्टक को खोलेंगे तो घात गुणा हो जाएगा, तो तीन बटा दो का घात छः गुणित ऋण दो। यहाँ पे हमने घातांक का नियम लगाया है, ए का घात m का घात n बराबर ए का घात m गुणित n बराबर तीन बटा दो का घात छः गुणित ऋण दो बराबर ऋण बारह। अब हम इस ऋणात्मक घात को धनात्मक संख्या में बदलने के लिए हम इसे लिखेंगे, ये जो तीन बटा दो है ये उल्टा हो जाएगा और ये बन जाएगा दो बटा तीन का घात बारह।
चूँकि हम जानते हैं घातांक के नियम में a बटा बी का घात ऋण m बराबर b बटा ए का घात m होता है, बराबर दो का घात, यहाँ पे <clears throat> अंश और हर के लिए घात बारह एक है। जब हम कोष्टक को खोलेंगे तो घात जो है अंश में और हर में आएगा, तो दो का घात बारह बटा तीन का घात बारह। यहाँ पे हमने घातांक का नियम लगाया है, a बटा बी का घात m बराबर a का घात m बटा b का घात m। तो दो का घात बारह बटा तीन का घात बारह, यह उदाहरण का हल होगा।